हाय फ्रेंड्स, कैसे हो? होप करते हैं ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे फ्रेंड्स, डॉक्टर की डिग्री के शॉर्ट टाइम का full form क्या है और छोटे और बड़े डॉक्टरों के बैचलर डिग्री और फ्रेंड्स डिप्लोमा डिग्री के बारे में बात करेंगे। तो जिसमें पहले नंबर पे फ्रेंड्स आते हैं डीएचपी, जो काफ़ी पॉपुलर कोर्स है, जैसे एक डिप्लोमा डिग्री होती है। डीएचपी जिसका फुल नेम होता है डिप्लोमा इन फार्मेसी, यानी कि फ्रेंड्स ये दो साल का कोर्स होता है। अब आगे अगले नंबर पे जानते हैं वो दूसरे नंबर पे एमडी, यानी कि डॉक्टर ऑफ मेडिसिन, जो फ्रेंड्स एक बैचलर डिग्री के बाद इसको कर, करना होता है फ्रेंड्स, mbbs के बाद होता है। और अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स GNM, यानी कि GNM का पूरा नेम क्या होता है, जनरल नर्सिंग ऑफ मिडवाइफरी। अब अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स चौथे नंबर है जो काफ़ी पॉपुलर कोर्स है। तो चौथे नंबर पे NM auxiliary nurse midwifery, जो फ्रेंड्स काफ़ी पॉपुलर कोर्स है एएनएम। अब अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स पाँचवें नंबर पे कौन से कोर्स को रखा है। तो पाँचवें नंबर पे फ्रेंड्स BUMS, जो डॉक्टर BUMS किए लगते हैं वो फ्रेंड्स उनके नाम के आगे डॉक्टर लग जाता है। BUMS का full form होता है वैसे तो friends bachelor of Unani medicine and surgery होता है। अब अगले नंबर पे जानते हैं छठवें नंबर पे कौन से डिग्री या उसका फुल नेम क्या होता है फ्रेंड्स। तो छठवें नंबर पे है फ्रेंड्स BHMS, यानी कि फ्रेंड्स इसको करने के बाद में नाम के आगे डॉक्टर आप लिख सकते हैं। और जिसके फुल नेम की बात करें तो bachelor of homeopathic medicine surgery, जो फ्रेंड्स एक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में उसमें नॉलेज दी जाती है, जो एक फ्रेंड्स बैचलर डिग्री है। अब छठवें या सातवें नंबर सातवें नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स वो कौन सी डिग्री है जिसके जिसको हासिल करने के बाद में फ्रेंड्स आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हैं। तो सातवें नंबर पे है friends bachelor of Ayurvedic medicine and surgery, ये भी फ्रेंड्स एक बैचलर डिग्री होती है। इसको करने के बाद आप अपने नाम के आगे फ्रेंड्स डॉक्टर लिख सकते हैं, बट ये आयुर्वेदिक है। अब अगले नंबर पे जानते हैं आठवें नंबर पे वो कौन से कोर्स है, उसके फुल नेम क्या है। तो अगले आठवें नंबर पे फ्रेंड्स बी फार्मा, यानी कि इसका फुल नेम होता है बैचलर ऑफ फार्मेसी। ये भी एक फ्रेंड्स बैचलर डिग्री है जो चार साल का कोर्स होता है, जो बी फार्मा होता है इसका शॉर्ट नेम। अब आठवें नौवें नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स वो कौन सा कोर्स है जिनके करने के बाद में आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लिख सकते हैं। तो नौवें नंबर पे है MBBS, जो काफ़ी पॉपुलर कोर्स है, जो हर बच्चों की फ्रेंड्स नीड होती है MBBS करने की। जिसके फुल नेम की बात करें तो bachelor of medicine and bachelor of surgeon, जो फ्रेंड्स एक बैचलर डिग्री होती है। अब अगले नंबर पे ज़्यादा जो डॉक्टर अपने नाम के नीचे लगाते हैं जो काफ़ी पॉपुलर होते हैं फ्रेंड्स, जिसको CMO कहते हैं फ्रेंड्स, CMO, जिसका फुल नेम की बात करें चीफ मेडिकल ऑफिसर, जो फ्रेंड्स एक ज़िले का मेन डॉक्टर होता है और या ऑफिसर होता है मेडिकल फील्ड का, वो काफ़ी बड़ा होता है। अब अगले नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स इस कैटेगरी में ग्यारहवें नंबर पे वो कौन से फुल नेम को रखा गया है फ्रेंड्स। तो ग्यारहवें नंबर पे है फ्रेंड्स BDS, यानी कि friends bachelor of dental surgeon. Bachelor of dental dental surgeon करने के बाद फ्रेंड्स अब अपने नाम के आगे डॉक्टर लिख सकते हैं, जो एक फ्रेंड्स बैचलर डिग्री कोर्स होता है।
जो इसमें फ्रेंड्स दांतों वातों के बारे में पढ़ाया जाता है विस्तार से। अब अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स बारहवें नंबर पे वो कौन से कोर्स शॉर्ट शॉर्ट नेम है जो डॉक्टर अपने नाम के नीचे लिखते हैं। तो फ्रेंड्स डी जी ओ, जिसे फ्रेंड्स फुल नेम की बात करें तो डिप्लोमा इन गायनिकोलॉजी ऑब्स्टेट्रिक्स, जो फ्रेंड्स एक डिप्लोमा कोर्स होता है गायनोलॉजिकल यानी कि फ्रेंड्स औरतों का कोर्स होता है। हाँ वैसे तो फ्रेंड्स एक गायनिकोलॉजिस्ट औरत है फ्रेंड्स, इसको करने के बाद में डी जी ओ का कोर्स करती हैं। तो अब अगले नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स तेरहवें नंबर पे वो कौन से डॉक्टर के शॉर्ट नेम है और उसके फुल नेम की बात करें तो तेरहवें नंबर पे डी आई जी यानी कि फ्रेंड्स डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल, जो फ्रेंड्स एक ज़िले में एक ही होते हैं, जिनका वर्क होता है फ्रेंड्स मेडिकल फील्ड में घूम के फ्रेंड्स दुकान दुकान जाके चेकिंग करते हैं, मेडिसिन के बारे में देखते हैं, एक्स है कि फ्रेंड्स इसके मैन्युफैक्चरिंग क्या है, जो फ्रेंड्स इनका देख रेख का काम होता है। अब अगले नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स चौदहवें नंबर पे वो कौन से डॉक्टर के शॉर्ट नेम है और उसके फुल नेम की बात करें तो अगले नंबर पे फ्रेंड्स डी एम यानी कि फ्रेंड्स डॉक्टरेट ऑफ मेडिसिन, जो friends D M friends M B B S करने के बाद ही होता है, M D M D करने के बाद ही होता है फ्रेंड्स। अब अगले नंबर पर जानते हैं पंद्रहवें नंबर पे वो कौन से फ्रेंड्स नेम है और उसके फुल नेम क्या है। तो पंद्रहवें नंबर पे फ्रेंड्स एक डिप्लोमा डिग्री होती है जो फ्रेंड्स पैथोलॉजिकल लोग करते हैं, डी एम एल टी, जिसका फुल नेम की बात करें तो diploma in medical laboratory technology. इसका, इसको करने के बाद में फ्रेंड्स आप पैथोलॉजी कहीं भी डाल सकते हैं और फ्रेंड्स ब्लड व्लड सैंपल वैम्पल कलेक्शन करके टेस्ट कर सकते हैं। अब अगले नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स सोलहवें नंबर पे वो कौन से डॉक्टर के शॉर्ट नेम है, डिग्री के नेम है और उनके क्या फुल नेम होते हैं। तो डी एन बी यानी कि डिप्लोमा इन नेशनल बोर्ड, जो फ्रेंड्स डी एन बी कर एम बी बी एस करने के बाद ही होता है फ्रेंड्स डी एन बी वगैरह। और सत्रहवें नंबर पर जानते हैं, आगे जानते हैं फ्रेंड्स डी आर एक्स, जो फ्रेंड्स काफ़ी पॉपुलर वर्ड है, जो हर फार्मासिस्ट डॉक्टर यानी कि फ्रेंड्स डी फार्मा किए हुए एस्पिरेंट डी आर एक्स नाम के आगे लगा लेते हैं। जिसके फुल नेम की बात करें तो ड्रग एक्सपर्ट होते हैं, एक्सपर्ट या एक्सपर्ट होते हैं फ्रेंड्स, इनका फुल नेम होता है। अब अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स अठारहवें नंबर पे वो कौन से डॉक्टर के शॉर्ट नेम होते हैं जो डॉक्टर अपने नाम के नीचे लगाते हैं। तो अठारहवें नंबर पे एम एस, एम एस यानी मास्टर ऑफ सर्जन, जो friends doctor M B B S किए होते हैं, उसके बाद में आप डॉक्टर एम एस कर लेते हैं, जो फ्रेंड्स सर्जन का काम करते हैं यानी कि चीर फाड़ का काम करते हैं। अब अगले नंबर पे जानते हैं फ्रेंड्स उन्नीसवें नंबर पे वो डॉक्टर के कौन से डिग्री का शॉर्ट नेम है, उसके फुल नेम क्या है। तो उन्नीसवें नंबर पे फ्रेंड्स एम टी पी यानी कि medical termination of pregnancy friends.
ये भी फ्रेंड्स शायद MBBS करने के बाद ही होता है। अब अगले नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स बीसवें नंबर पे वो कौन से कोर्स हैं। तो बीसवें नंबर पे फ्रेंड्स नर्स, जैसे कि आप लोग देखते होंगे हॉस्पिटल में अक्सर नर्स वर्स होती हैं। अब उसके नर्स के फुल नेम की बात कर लेते हैं तो फ्रेंड्स नर्स यानी कि nurse using rural sentinel event, यानी कि फ्रेंड्स नर्स का पूरा नेम ही होता है। अब फ्रेंड्स इक्कीसवें नंबर पर जानते हैं फ्रेंड्स एम सी एच का फुल नेम क्या होता है। तो एम सी एच वैसे friends M B B S doctor M B B S करने के बाद ही M C H M D O करने के बाद ही होता है। तो मास्टर ऑफ फ्रेंड्स चिरर्ज्ञ चिरर्ज्ञ जिसे कहते हैं फ्रेंड्स। अब बाईसवें नंबर पे जानते हैं और लास्ट नंबर पे इस कोर्स को क्या, इस डॉक्टर के कोर्स को शॉर्ट नेम क्या होता है और इसके फुल नेम क्या होता है। तो बी वी एस सी यानी कि friends bachelor of veterinary science, यानी कि फ्रेंड्स जो जानवरों के डॉक्टर होते हैं, जो फ्रेंड्स साइंस साइड से पास किए होते हैं। तो ये तो फ्रेंड्स कुछ ऐसे डॉक्टर के बारे में बात कर लें और उनके डिग्री और उनके फुल नेम के बारे में बात कर लें और किसके डिप्लोमा डिग्री होती है, किसकी बैचलर डिग्री होती है, कुछ ऐसे ही डिग्रियों के बारे में बात कर लें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। ये वीडियो मेडिकल स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़रूरी है, खासकर मेडिकल में एडमिशन लिए हुए बच्चों और फ्रेंड्स उनको भी जानना काफ़ी ज़रूरी है जो मेडिकल फील्ड में वर्क करते हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी हर अगली वीडियो आप तक तुरंत पहुँचे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।